राज्यसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार कहा था,
हम लोग कुछ शब्दों से बड़े परिचित हैं। श्रमजीवी, बुद्धिजीवी, ये सारे शब्दों से परिचित हैं। लेकिन मैं देख रहा हूं कि पिछले कुछ समय से इस देश में एक नई जमात पैदा हुई है, एक नई बिरादरी सामने आई है और वो है आंदोलनजीवी।
उस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस बयान पर कुछ लोगों ने नाराजगी जताई थी। हालाँकि कालांतर में इस शब्द के मायने भी अब समझ आ रहे हैं। एक बार फिर इन आंदोलनजीवियों पर चर्चा शुरू हुई है। नमस्कार, मैं जयेश और आप देख रहे हैं the pamphlet. Tamil Nadu का थूथुकुडी जिला, वही थूथुकुडी जो ब्रिटिश राज के दिनों में तूतीकोरिन भी कहलाता था, यहाँ पर स्थित है देश का सबसे बड़ा कॉपर प्लांट। ये कॉपर प्लांट वेदांता ग्रुप द्वारा संचालित किया जाता था। कॉपर यानी जिसे हम आमतौर पर तांबा भी कहते हैं। यह कॉपर प्लांट कितना बड़ा है उसका अंदाजा इस बात से लगाएँ कि इसमें उत्पादन होने वाले कॉपर से देश की लगभग 40 प्रतिशत जरूरतों को पूरा किया जाता था। लेकिन वर्ष 2018 में इस संयंत्र से प्रदूषण होने का दावा कर एक बड़ा विरोध प्रदर्शन खड़ा किया गया। हिंसा भड़काई गई और पुलिस फायरिंग में 13 लोगों की मौत हो गई। इसके बाद इस प्लांट को बंद कर दिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि आज हम यह बात क्यों कर रहे हैं। दरअसल गृह मंत्रालय ने राज्यसभा को जानकारी दी है कि Sterlite copper plant के आसपास विरोध प्रदर्शन आयोजित करने वाले आंदोलनजीवियों को विदेशी फंडिंग मिलने की आशंका जताई गई है और इस मामले में द अदर मीडिया नामक एक एनजीओ की जाँच की जा रही है। गृह मंत्रालय ने सदन को जानकारी देते हुए बताया कि पिछले तीन वर्षों में इस एनजीओ को तीन दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए का विदेशी फंड प्राप्त हुआ और एसोसिएशन ने मात्र दो दशमलव सात नौ करोड़ रुपए का उपयोग किया, यानी लगभग सत्तर लाख रुपए का कोई हिसाब नहीं। इन बातों को अधिक बल तब मिलता है जब तमिलनाडु के राज्यपाल इस प्रकरण पर कहते हैं, यह पूरी तरह से विदेशी फंडिंग गतिविधियों पर आधारित था जो विरोध का कारण बना। दुर्भाग्य से पुलिस फायरिंग में निर्दोष लोगों की जान चली गई, यह इसका बहुत दुखद हिस्सा है। लेकिन वे चाहते थे कि Sterlite को बंद किया जाए। Sterlite देश को 40 प्रतिशत कॉपर दे रहा था। देश को तांबे की जरूरत है और आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग के लिए तांबा कितना महत्वपूर्ण है। इस प्लांट या यूनिट से जुड़े इतिहास पर एक नज़र डालते हैं और देखते हैं कि यह इस स्थिति में कैसे पहुंच गया। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में जयललिता के नेतृत्व वाली तत्कालीन एआईएडीएमके सरकार ने कॉपर एनोड निर्माण इकाई की स्थापना के लिए इस प्लांट को सहमति दी थी। उस समय भी तमिलनाडु के कुछ एक क्षेत्रीय दलों ने वेदांता ग्रुप का विरोध किया था। इसमें मुख्य रूप से डीएमके शामिल थी। दावा किया गया कि इस प्लांट से पानी प्रदूषित होगा और मछुआरों को नुकसान होगा। उस दौरान इस आंदोलन को बेअसर करने के लिए मछुआरा समुदाय से उम्मीदवार ढूंढने के लिए विशेष अभियान चलाए गए। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे आते आते इस यूनिट में उत्पादन शुरू हो गया और चूंकि तब तक डीएमके सत्ता में आ चुकी थी, इसलिए उन्होंने विरोध भी दर्ज नहीं किया।
शुरुआत में प्लांट ने प्रतिवर्ष एक दशमलव पाँच लाख टन की क्षमता के साथ अपना उत्पादन शुरू किया, लेकिन बाद में वर्ष 2003 में बाजार में भारी मांग के चलते इसे बढ़ाकर चार लाख टन कर दिया गया। इस यूनिट से निकलने वाले अन्य प्रोडक्ट्स का दक्षिण भारत में एक अच्छा बाजार था, इसलिए वेदांता समूह के लिए यह एक सफल उद्यम साबित होता रहा। बदले में इस समूह ने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए बड़ी राशि खर्च की, जैसे कुछ स्थानों पर शाम के स्कूल, स्वयं सहायता समूह को वित्तीय सहायता, उद्यमिता प्रशिक्षण, स्वास्थ्य शिविर, गरीब परिवारों के उत्कृष्ट छात्रों को छात्रवृत्ति आदि। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन वर्ष 2010 में डीएमके की सहयोगी पार्टी एमडीएमके ने वामपंथी दलों के साथ मिलकर इस यूनिट के खिलाफ अपना आंदोलन शुरू कर दिया। परिणाम स्वरूप यह लड़ाई मद्रास उच्च न्यायालय पहुंची और उच्च न्यायालय ने यूनिट को बंद करने का आदेश जारी कर दिया, लेकिन इस आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी और वर्ष 2011 में शीर्ष अदालत ने कारखाने को जारी रखने का आदेश दिया। वर्ष 2013 में लोगों द्वारा इस प्लांट से गैस लीक की शिकायत के बाद तमिलनाडु पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने इसे बंद कर दिया, जिसके बाद कंपनी ने सुप्रीम कोर्ट की ग्रीन बेंच को अप्रोच किया और बेंच ने 100 करोड़ के जुर्माने के साथ यूनिट को चालू रखने का आदेश दिया। अब इस पूरे घटनाक्रम में बड़ा बदलाव आता है वर्ष 2018 में। वर्ष 2018 में इस यूनिट के खिलाफ लोगों को एकजुट किया जाता है, प्रायोजित तरीके से भारी भीड़ जुटाई जाती है, सड़कों पर दंगे होते हैं, वाहन जलाए जाते हैं और कलेक्टर के परिसर में पत्थरबाजी करके सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जाता है। इसी प्रदर्शन को रोकने के लिए तमिलनाडु सरकार द्वारा फायरिंग की जाती है और तेरह लोगों की मृत्यु हो जाती है। और इसके बाद तमिलनाडु सरकार ने दिया अपना आदेश आदेश कॉपर प्लांट को बंद करने का। हालांकि 2018 में ही एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इस बंद को अनुचित करार दिया और इस कदम को राजनीतिक बताया। यह ठीक वही विरोध प्रदर्शन थे जिसमें शामिल एक एनजीओ की फंडिंग के लिए अब गृह मंत्रालय ने जांच हेतु विचार किया है। आप देख रहे होंगे कि 2018 में एनजीटी द्वारा जताई गई साजिश की आशंका की परतें अब धीरे-धीरे खुल रही हैं। अब गृह मंत्रालय जानना चाहता है कि इन विरोध प्रदर्शनों के पीछे किसका हाथ था और उनका मकसद क्या था। शायद उनका मकसद था अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचाना। तो आप सोच रहे होंगे कि ऐसा हम क्यों कह रहे हैं। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यह प्लांट जिस कॉपर इंडस्ट्री से संबंधित था वह भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में अहम भूमिका निभाता है। आइए देखते हैं कैसे। जैसा कि हमने पहले भी बताया कि यह भारत का सबसे बड़ा कॉपर प्लांट था और देश की कुल क्षमता का 40% हिस्सा इसी प्लांट से आता था। क्या आपको विश्वास होगा कि इस प्लांट के बंद होने से हमारे देश को तीन वर्षों में इतना नुकसान हुआ है? यह इसलिए क्योंकि बंद होने से पहले वर्ष 2018 में इस प्लांट की बदौलत तीन लाख टन से अधिक के प्योर एक्सपोर्ट किया जाता था, जबकि बंद होने के बाद से अब भारत हर साल लगभग दो लाख टन कॉपर का इंपोर्ट कर रहा है। The new Indian express की 2020 की एक रिपोर्ट के अनुसार इस Sterlite plant के बंद होने से प्रतिदिन पाँच करोड़ रुपए का नुकसान हुआ।
साल 2019 की मिंट की एक रिपोर्ट बताती है कि tuticorin प्लांट बंद होने से वेदांता समूह को 20 करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ। आप इसकी इंपॉर्टेंस का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि इस प्लांट के बंद होने के बाद ही भारत 18 वर्षों बाद रिफाइंड कॉपर इंपोर्ट करने वाले देशों में शामिल हो गया है। यह रिपोर्ट देखिए जिसमें बताया गया है कि कैसे एक प्लांट के बंद होने से सिर्फ दो साल में ही भारत कॉपर के एक्सपोर्ट करने वाले देशों से इंपोर्ट करने वाला देश बन गया। इसीलिए नीति आयोग के सदस्य वी के सारस्वत ने भी कहा था, कॉपर के आयात में वृद्धि सरकार के लिए एक बड़ी चिंता का विषय है और यह जरूरी है कि घरेलू कॉपर उद्योग को कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए एक बेहतर इकोसिस्टम स्थापित किया जाए। यह प्लांट केवल किसी विशेष संस्था के लिए लाभदायक ही नहीं था, बल्कि एक बड़ी आबादी के लिए रोजगार का जरिया था। कंपनी के अनुसार उन्होंने हजार परमानेंट वर्कर्स को और लगभग 350 कॉन्ट्रैक्चुअल श्रमिकों को रोजगार दिया। यह प्लांट अप्रत्यक्ष रूप से 15,000 लोगों की आजीविका का स्रोत था। शायद इसीलिए स्थानीय लोगों ने भी इसके बंद होने के बाद इसकी कीमत समझी। दिसंबर 2021 में स्थानीय लोगों का मानना था कि विरोध प्रदर्शन के नाम पर उनके साथ धोखा हुआ है और वे इसे फिर से शुरू करना चाहते हैं। इस प्लांट को फिर से खोलने की मांग करते हुए विभिन्न तटीय बस्तियों की मछुआरों ने अक्टूबर 2021 में कलेक्टर के सेंथिल राज को पत्र भी लिखा। यह प्लांट आखिरी बार तीन महीने के लिए वर्ष 2021 में तब खोला गया था जब कोरोना महामारी के दौरान देश में ऑक्सीजन की कमी हो गई थी, लेकिन इस पर भी तमिलनाडु सरकार ने आपत्ति जताई। इस पर देश के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश बोबड़े ने तमिलनाडु सरकार को डांट लगाते हुए टिप्पणी की थी कि आपकी वेदांता ग्रुप से कोई निजी दुश्मनी है, इसका अर्थ यह नहीं है कि आप ऑक्सीजन सप्लाई बाधित करें। वेदांता समूह का यह कॉपर प्लांट स्थानीय लोगों की आर्थिकी का एक बड़ा माध्यम तो था ही, साथ ही देश की अर्थव्यवस्था में भी अहम भूमिका निभा रहा था। आज जब भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना है और अब 2025 तक लक्ष्य पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी बनने का है, तो फिर उन देश विरोधी शक्तियों को पहचानना जरूरी है जो भारत को आर्थिक महाशक्ति बनने से रोकने के लिए Sterlite plant या फिर भारतीय उद्योगपतियों के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। अब देखना यह होगा कि हमारे देश का गृह मंत्रालय इन देश विरोधी शक्तियों से कैसे निपटता है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए The Pamphlet.